नमस्कार, मैं पुझा भंडारी मोटिवेटेड एजुकेशन में आपका स्वागत करती हूँ इतिहास के पन्नों में आज क्या कुछ घटित हुआ क्या कुछ खास घटा जिसने आज की वर्तमान को बदला और आगे भविश्यों को भी बदल रहा है तो आईए इस वीडियो में देख लेते हैं आज के दिन 1600 में ब्रिटेंग की महरानी एलिजाबेद प्रथम ने शाही फर्मान जारी कर इस्ट इंडिया कंपनी के पंजी करन का आदेश दिया था महरानी ने पूर्वी एशिया, दक्षिनी पूर्वी एशिया और भारत के साथ व्यापार के लिए इस कंपनी को पंजी करित करने का आदेश दिया और इसके लिए शाही फर्मान जारी किया था आजी के दिन 1802 में पेशवा बाजी राओ दूतिये बिटिस संरक्षन में आये थे वे 1818 तक मराठा समराजजी के पेशवा थे, इनके समय में मराठा समराजजी का पतन होना शुरू हुआ था आजी के दिन 1964 में डॉनल्ड कैप बेल्ट ने पानी और जमीन पर सबसे तेज रफतार में बाहन चलाने का रिकॉर्ड बनाया था एक ही वर्ष में दोनों सताहों पर रिकॉर्ड बनाने वाले वा दुनिया के पहले वेक्ती थे कि रफतार के इसी जुनून ने 1967 में उनकी जान ले ली थी आजी के दिन 2004 में ताइपे ताइबान में 508 मीटर उची इमारत का उदगाटन किया गया था उस समय इसको दुनिया की सबसे उची इमारत होने का दावा किया गया था ताइपे ताइबान दुईब के सबसे बड़े मेटरोपॉलिटन छेतर का केंद्रिये शहर है आज ये दिन अमेरिका में 1781 में पहला बैंक बैंक आफ नोर्थ अमेरिका में खुला था बैंक आफ नोर्थ अमेरिका का एक नीजी राष्टिये बैंक था जो संयुक्त राज अमेरिका के पहले वास्तवी केंद्रिये बैंकों के रूप में कारे करता था आज ये के दिन सन 1999 में इंडियन इयरलाइन्स के विमान 814 का अपरहन कर अफगानिस्तान के कंधार हवाई अड़े पर ले जाया गया था साथ दिन के बाद 190 लोगों की सुरक्षित रिहाई के साथ ये बंदक संकर टला था आज ये दिन व्यंग लेखन के विख्या साहितिका श्रीलाल शुकला का 1925 में जनम हुआ था उनका पहला प्रकाशित उपन्या सूनी घाटी का सूरज तथा पहला प्रकाशित व्यंग अंगत का पाउँ था आज ये दिन चीन के शंगाई शहर में 2014 में ने साल की पूर्व संधिया पर मची भगदर में कम से कम 36 लोग मारे गए तथा 49 अन्य लोग घायल हो गए थे जहां जमानव तस्करों द्वारस अंचालित किया गया था जिनोंने इतावली टटके साथ टकराव के पाठे करम पर नैविगेशन प्रनाली स्थापित करने के बाद पोद पोद छोड़ दिया था आज़ी के दिन 2014 में इतावली राष्टपती जियोर्जियो नेपॉली टानों ने अपने स्थीफे की घोशना की थी पासी वर्षिय राष्टपती ने 2013 में पूर्णा मिलन के बाद संकेत दिया था कि वो साथ साल की कारे काल के अंत से पहले सेवा निविद हो जाएंगे आज़ी के दिन मैमार की सैने सरकार ने 2007 में साथ विपक्षी नेताओ को गिरफतार किया था आज़ी के दिन 1944 में दुतिय विश्व युद में हंगरी ने जर्मनी के खिलाफ युद्ध की थी आज़ी के दिन सुरक्षा कारणों से संयुक्त राज अमेरिका ने 2005 में मलेशिया में अपने दूतावास को अनिश्चित काल के लिए बंद कर दिया था आज़ी के दिन 1744 में अंग्रेजी खगोल विग्यान जेम्स पेडली ने प्रिथवी की नाटिकी ये गद्धी की खोज की थी जिन्होंने 1742 से एस्ट्रोनॉर्मल रॉयल के रूप में काम किया था उन्होंने खगोल विग्यान में दो मौलिक खोजो प्रकाश के उन्मूलन और प्रिथवी के कक्ष के पोशन के लिए जाना जाता है आजी के दिन 1827 में ब्रिटेन के आविशकारन जान वौकर ने माचिस का आविशकार किया था लेकिन इनके द्वारा बनाई गई माचिस को इस्तमाल करने में काफी जादा मेहनत लगती थी और यह काफी कटिन भी था और इस माचिस को इस्तमाल करने में भी काफी खत्रा था या माचिस किसी भी खुर्दूरी जगह या लकड़ी पर रगड़ते ही आग पकड़ लेती थी